India Speaksdaily को सब्सक्राइब करें, उसके बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ यदि आपको इसकी पत्रकारिता पसंद हो। धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, India Speaksdaily में आप सभी का स्वागत है। मैं रति अग्निहोत्री। आज के समय में खासकर कि कोरोना वायरस संक्रमण के बाद से भारतीय रुपए की कीमत डॉलर की तुलना में दिन ब दिन गिरती जा रही है। हमें से ज़्यादातर लोगों ने जो समय देखा है उसमें डॉलर ही दुनिया की सबसे शक्तिशाली करेंसी बनके उभरा है और हमने एक शाश्वत सत्य की भांति इस बात को स्वीकार सा कर लिया है कि दुनिया पर हमेशा से डॉलर का ही वर्चस्व रहा होगा और ऐसा ही चलता आ रहा होगा। लेकिन क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि एक समय ऐसा भी था जब एक रुपया एक डॉलर के बराबर था? आज के समय में जब एक डॉलर की कीमत पिछहत्तर रुपये से भी ज़्यादा है, ऐसी कल्पना करना मुश्किल ही है। सुनने में ये बात किस्से कहानियों सी प्रतीत हो सकती है, लेकिन यह बात बिल्कुल सच है कि स्वतंत्रता के बाद के समय में उन्नीस सौ बावन में एक रुपया एक डॉलर के बराबर था। इस विषय पर एएनआई न्यूज़ एजेंसी के प्रेम प्रकाश जी का, जो कि एजेंसी के चेयरमैन हैं, उनका एक लेख है जिसमें वे बड़े ही रोचक तरीके से यह बताते हैं कि किस प्रकार उन्नीस सौ बावन में जब वे पहली बार विदेश यात्रा पे गए, बल्कि लंदन घूमने गए, तो जब वे वहाँ घूमने लगे और शॉपिंग वगैरह की तो उनके पास पाउंड स्टर्लिंग और रुपए दोनों थे, लेकिन दुकानदारों को पाउंड स्टर्लिंग में कोई दिलचस्पी नहीं थी। सब दुकानदार चाहते थे कि वे रुपए द्वारा ही खरीदे हुए सामान की कीमत चुकाएं। तो इस छोटी सी घटना से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उस समय रुपए का क्या रुतबा रहा होगा और वह कितनी शक्तिशाली मुद्रा रहा होगा। रुपए को डुबोने में भी पाउंड स्टर्लिंग का ही हाथ है। भारत ब्रिटिश शासन से तो मुक्त हो गया, लेकिन उनकी करेंसी से, उनकी मुद्रा से मुक्त नहीं हो पाया, बल्कि यह बात आज़ादी से भी कहीं पहले हो गई। चौबीस सितंबर उन्नीस सौ इकतीस को ब्रिटिश सरकार ने भारतीय रुपए को गोल्ड से अलग करके इसे स्टर्लिंग से जोड़ दिया और यही काम रुपए के लिए जानलेवा साबित हुआ, क्योंकि उस समय स्टर्लिंग को कोई पूछता भी नहीं था। इस मुद्रा की हालत काफ़ी खस्ता थी। एक और बड़ा झटका भारत को तब लगा जब ब्रिटिश सरकार ने पाउंड स्टर्लिंग का अवमूल्यन कर दिया। ब्रिटिश सरकार के इस फैसले के बाद स्टर्लिंग पाउंड की कीमत दो दशमलव आठ us dollar के बराबर हो गई, लेकिन रुपए की सत्ता को अभी भी कोई इतना बड़ा धक्का नहीं लगा था। असली धक्के लगने तब शुरू हुए जब आज़ादी के बाद एक के बाद एक भारतीय सरकारों ने सोशलिस्ट इकोनॉमी के मॉडल को अपनाने के चक्कर में सरकारी खजाने खाली कर दिए। देश कर्ज में डूब गया और अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों से पैसे की भीख मांगनी पड़ी। फिर उन्नीस सौ इक्यानवे में जब कर्ज की खराब स्थिति अपनी चरम सीमा पर पहुँची तो फिर रुपए की स्थिति को सुधारने के लिए उदारीकरण का दौर शुरू हुआ। लेकिन फिर इसके बाद धीरे धीरे भारत में जो महँगाई की दर बढ़ती रही, उसका रुपए पर एक बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ा। चीन और पाकिस्तान के साथ हुए युद्धों की वजह से भी हमारी अर्थव्यवस्था पर बुरा असर पड़ा। आज कोरोना वायरस के समय में जब विश्व का भू राजनीतिक परिवेश तेज़ी से बदल रहा है, विश्व के तथाकथित पावर सेंटर्स भी कुछ कुछ कमज़ोर हो रहे हैं। अमेरिका में जो कोरोना वायरस की विभीषिका है, उसका उनकी अर्थव्यवस्था पर भी बुरा असर पड़ने वाला है। इसके अलावा चीन और अमेरिका की बढ़ती तनातनी के चलते भी विश्व के भू राजनीतिक परिवेश में बहुत कुछ बदलने वाला है। ऐसे में भारत के पास मौका है रुपए को फिर से मजबूत बनाने का। कई अमेरिकी कंपनियां अब चीन छोड़कर अपने सेटअप के लिए कोई दूसरा देश तलाशेंगी। भारत के पास सुनहरा मौका है इन कंपनियों को भारत में निवेश कर मेक इन इंडिया के तहत मैन्युफैक्चरिंग सेटअप करने के लिए बुलाने का। इसके अलावा भारत को डॉलर की अर्थव्यवस्था पर भी अपना आश्रय कम करना होगा। डॉलर की अर्थव्यवस्था पर अपना आश्रय कम करने के तरीके खोजने होंगे। डॉलर पर अपने आश्रय के चलते भारत को और बाकी सभी देशों को भी अमेरिका द्वारा ईरान से तेल आयात करने पर लगाए जाने वाले प्रतिबंधों को मानना ही पड़ा, जिससे भारत की अर्थव्यवस्था पर बुरा असर पड़ा है। ऐसे में भारत को अब आवश्यकता है दूसरे देशों के साथ मिलकर एक ऐसा सशक्त वित्तीय सिस्टम तैयार करने की जो डॉलर पर आश्रित ना हो। चीन ने अभी-अभी हाल ही में अपनी डिजिटल करेंसी लॉन्च की है। भारत भी इस दिशा में सोच सकता है। धन्यवाद।